Hello friends, welcome back to my channel. और आप मेरे साथ हैं यानी Mona Kour के साथ हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं ऐसे जेल के बारे में जो हम हमेशा बाज़ार से ख़रीदते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि इसे घर पे बनाना है तो आप बहुत ही इजी इजीली बना सकते हैं और उसे स्टोर भी कर सकते हैं एक साल के लिए। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं aloe vera gel की। इसे कैसे बनाना है पूरी वीडियो को ज़रूर देखिए। काफ़ी सारे मेल्स आए थे मेरे पास कि मैम आप बताइए कि aloe vera gel घर पर कैसे बनाया जाए। सो, uh, मैंने इसे पहले बनाया, उसे यूज़ किया, उसके बाद ही मैं आपको बता रही हूँ। तो ये है aloe vera gel. वैसे अगर आपके पास एलोवेरा का पौधा है तो जेल बनाने की ज़रूरत नहीं है। आप इसे इस तरह से कट कीजिए और आप इसे बीज का जो उसका जेल होता है वो डायरेक्टली फेस पे भी रब कर सकते हैं। aloe vera gel के काफ़ी सारे फ़ायदे हैं। काफ़ी सारे एक्ने हुए थे मुझे। देखिए बिफोर पिक है और आफ्टर पिक है। आ, पहले जब मैंने यूज़ किया तो मुझे ये result मिला, तो मैंने सोचा कि चलो क्यों ना आपको भी बताया जाए कि aloe vera gel के काफ़ी सारे फ़ायदे हैं। तो काफ़ी सारे हम लोग आलसी कर जाते हैं कि नहीं यार हम बाज़ार से रेडीमेड ख़रीद लेते हैं। तो चलिए बनाते हैं aloe vera gel. इसके लिए हमने aloe vera gel को जो एलोवेरा को जो कट किया था वो उसे इस तरह से थोड़ा सा टेढ़ा रख देना है थोड़ी देर के लिए, ताकि इसके अंदर जो भी टॉक्सिक्स है टॉक्सिन्स है वो बाहर निकल जाए। इसे डायरेक्टली यूज़ नहीं करना है। देखिए सारे टॉक्सिन्स निकल गए हैं, ब्लैक ब्लैक कलर का लिक्विड निकला है। अब मुझे इसे क्या करना है, इसे वॉश करना है। इसे अच्छी तरह से वॉश करेंगे और उसके बाद इसके बीच का जो पल्प है वो हमें निकालना है, वो काम का है, बाहर का यूज़ नहीं करना है। तो मैं पहले इसे वॉश कर लेती हूँ। देखिए मैंने इसे अच्छे से वॉश कर लिया है। अब मैं इसके बीच में से काट के स्पून की हेल्प से बीच का जो गुदा है वो निकाल लूँगी। देखिए दिख रहा है आपको, इस तरह से जो गुदा है वो आपको निकाल लेना है। मैंने इसे ग्राइंडर में डाल दिया है। अब आती है बात कि एक साल तक कैसे स्टोर करके रखेंगे। तो एक साल तक स्टोर करने के लिए यहाँ पर मैं विटामिन सी का टैबलेट यूज़ कर रही हूँ। बहुत ही चीप प्राइस में आपको मार्केट में मिल जाएगा, जो कि बहुत ही बेनिफिशियल है। तो यहाँ पर मैं एक टैबलेट यूज़ कर रही हूँ। मैंने एक एलोवेरा इसलिए लिया है क्योंकि मैं इसे दस दिन तक यूज़ करती हूँ। और देखिए इसे मैंने ग्राइंड कर लिया है। मैंने क्या किया, विटामिन सी का टैब और जो जेल निकाला था, पल्प निकाला था, उसे ग्राइंड कर लिया है। साथ ही अब हमें इसको और भी बेहतरीन बनाना है तो हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं एवियन यानी कि विटामिन ई कैप्सूल। ये भी आपको मार्केट में इजीली मिल जाएगा। तो यहाँ पर मैं इसको पिंच करके जो भी विटामिन ई कैप्सूल का अंदर का जो भी लिक्विड है वो इसमें डाल दूँगी। मैंने यहाँ पे कम क्वांटिटी ली है क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी पहले से बना हुआ है, तो मैं सिर्फ आपको बनाने के पर्पज़ से मैंने थोड़ा सा क्वांटिटी बनाया है। इसे मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। देखिए मेरे पास गुड वाइब्स का खाली डब्बा पड़ा था रोज़ पैक का, मैंने उसमें इसे स्टोर कर लिया है। तो ज़रूरी नहीं है मार्केट से कुछ भी ख़रीदने की आपको। आपके घर में अगर कोई खाली बॉक्स डब्बा है, बॉटल है, तो आप उसमें भी स्टोर करके फ्रिज में रख सकते हैं या बाहर भी रख सकते हैं। तो आप इसे एक साल तक यूज़ कर सकते हैं। तो आप इसे कैसे अप्लाई कीजिएगा, डेली नाइट में अपने फेस को अच्छी तरह से वॉश करने के बाद इसे एक पतली लेयर लगा लीजिए, सूख जाए फिर एक बार और लगा लीजिए और सो जाए। मॉर्निंग में आपका जो चेहरा है एकदम ज़बरदस्त हो जाएगा, एकदम। देखिए गुड वाइब्स का बॉक्स है, तो कुछ भी खरीदने की ज़रूरत नहीं है। ऐसे ही मेरे साथ बने रहिए ताकि मैं काफ़ी सारे DIYs भी लेके आती रहूँ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.